एक बार फिर से मेरे Niyojit teacher news 2.0 में आप सभी शिक्षक साथियों का स्वागत है। आइए देखते हैं शिक्षा विभाग से एक बड़ी अपडेट। आपको बता दें कि मध्याह्न भोजन में अब सातों दिन बच्चों को मिलेगा अंडा और जो बच्चे अंडे नहीं खाएंगे उनको मिलेगा मौसमी फल। आपको सत्ताईस एक दो हज़ार चौबीस से लेकर सत्रह दो दो हज़ार चौबीस के तक के लिए मेनू में किया गया है बदलाव। इसको लेकर पत्र हो चुका है जारी। ज्ञापांक दो सौ नब्बे दिनांक चौबीस एक दो हज़ार चौबीस के आदेशानुसार निर्देशक मध्याह्न भोजन योजना बिहार पटना मिथिलेश मिश्र के द्वारा यह पत्र जारी हुआ है। तो पूरी जानकारी के लिए चैनल पर बने रहें। उससे पहले मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले आपको। तो आइए देखते हैं वीडियो को विस्तार से। जैसा कि स्क्रीन पर यह पत्र देख रहे हैं जिसका पत्रांक है दो सौ नब्बे और प्रेषक है मिथिलेश कुमार मिश्र, निर्देशक मध्याह्न भोजन योजना बिहार पटना। सेवा में सभी जिला कार्यक्रम पदाधिकारी मध्याह्न भोजन योजना बिहार। विषय दिया हुआ है जनवरी एवं फरवरी 2024 में 15 दिनों के लिए मध्याह्न भोजन के अंतर्गत मेनू के अतिरिक्त अंडा अथवा मौसमी फल खिलाने के संबंध में। महाशय, उपयुक्त विषय के संबंध में कहना है कि आप अवगत है कि मध्याह्न भोजन योजना अंतर्गत राज्य के सभी सरकारी सरकारी सहायता प्राप्त वर्ग एक से आठ तक के विद्यालयों में प्रतिदिन विद्यालय में उपस्थित सभी बच्चों को मध्याह्न भोजन से आच्छादित किया जाता है। इसके साथ ही सप्ताह में एक दिन शुक्रवार और रविवार, यानी जो हिंदी विद्यालय है उसमें शुक्रवार और जो उर्दू विद्यालय है उसमें रविवार को निर्धारित मेनू के अतिरिक्त अंडा अथवा मौसमी फल भी बच्चों को खाने के लिए दिया जाता है, जिसके लिए परिवर्तन मूल्य के अतिरिक्त अलग से राशि जिला को दी जाती है। विचारों के उपरांत निर्णय लिया गया है कि दिनांक सत्ताईस एक दो हज़ार चौबीस से सत्रह दो दो हज़ार चौबीस तक सप्ताह में अन्य पाँच दिन भी बच्चों को मध्याह्न भोजन योजना में प्रतिदिन मेनू के साथ एक संपूर्ण अंडा अथवा मौसमी फल खाने के लिए दिया जाएगा। यानी 27 से लेकर सत्रह दो दो हज़ार चौबीस के लिए यह आदेश जारी किया गया है कि जो पाँच दिन बच्चों को अंडा नहीं दिया जाता था, सप्ताह में एक दिन दिया जाता था, अब सप्ताह के सातों दिन बच्चों को दिया जाएगा मौसमी फल या अंडा। निर्देशक पत्रांक उनचालीस दिनांक चार एक दो हज़ार चौबीस के द्वारा माह जनवरी एवं फरवरी के लिए अंडा का दर छः रुपया प्रति अंडा निर्धारित किया गया है।
इस हेतु दिनांक सत्ताईस एक दो हज़ार चौबीस से सत्रह दो दो हज़ार चौबीस तक सप्ताह के सप्ताह में पाँच दिन दिए जाने वाले अंडा का दर छः रुपया प्रति अंडा रहेगा, जिसका भुगतान परिवर्तन मूल्य की राशि से किया जाएगा। अतः उपरोक्त के आलोक में निर्देश दिया जाता है कि सत्ताईस एक दो हज़ार चौबीस से उक्त आदेश का अनुपालन करना सुनिश्चित करें। साथ ही विद्यालय निरीक्षण के क्रम में यह सुनिश्चित करें कि विद्यालयों में बच्चों को शुक्रवार, रविवार के अतिरिक्त सप्ताह के अन्य पाँच दिन भी एक संपूर्ण अंडा अथवा मौसमी फल खाने के लिए प्राप्त हो रहा है। तो यह आदेश जारी किया गया है मिथिलेश कुमार मिश्र मध्याह्न भोजन योजना निर्देशक के द्वारा। तो अब आपको बता दें कि हर दिन बच्चों को मिलेगा अंडा और जो बच्चे अंडा नहीं खाएंगे उनको दिया जाएगा मौसमी फल। तो वीडियो में इतना ही। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को एक लाइक और करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें इस तरह का शिक्षा विभाग से लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए।